हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए आओ करें सीखे लेके आए हैं जो दक्षता उन्नयन के तहत आती है। यह पुस्तक आपकी गणित की है और किस कक्षा के लिए? ये कक्षा 6 से 8 के बच्चों के लिए है। और यह पुस्तक को, इस पुस्तक को जो राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाया गया सत्र 2023-24 मैथमेटिक्स वर्कबुक फॉर स्टूडेंट्स। तो कब किसके लिए बनाई गई है? सत्र 2023-24। चलिए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। ये दिया हुआ है इसमें गणित है आपका, आओ करें सीखें, और कक्षा 6 से 8 के बच्चों के लिए है, समग्र शिक्षा 2023-24 राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल। और जो आपको हम ये वीडियो बता रहे हैं ये किस स्तर के बच्चों के लिए है? यह स्तर 1 व 2 के बच्चों के लिए। और आज हम आपको आओ करें सीखें 1 और 2 बताएँगे। चलिए देखते हैं हम आओ करें और सीखें 1। इसमें गतिविधि का नाम है 10-10 की ढेरी बनाओ संख्या बताओ। गतिविधि का नाम क्या है? 10-10 की ढेरी बनाओ और संख्या बताओ। और इसकी उप अवधारणा है संख्याओं की समझ स्थानीय मान। यानी आपको गतिविधि में 10-10 की ढेरी बना के संख्याओं की समझ और स्थानीय मान निकालना सीखना है। ये वर्कशीट करने से पहले संबंधित गतिविधि करें। आपको इस वर्कशीट को करने से पहले जो गतिविधि है उसको देख लेंगे और जिस दिनांक पे आप कार्य कर रहे हैं वह दिनांक यहाँ पे लिख देंगे। क्या दिया है गतिविधि के लिए निर्देश? निर्देश क्या है? 10-10 की ढेरी बनाओ संख्या बताओ। बच्चे अपने परिवेश में उपलब्ध वस्तुओं, बच्चे अपने परिवेश यानी अपने आसपास उपलब्ध जो वस्तु है जैसे कंकड़, बीज, माचिस की तीली से 10-10 की ढेरी बनाएँगे। शेष बची सामग्री को गिनकर अपने पास में रखेंगे। कॉपी में 10-10 की कितनी ढेरी बनी बनी लिखेंगे। तो उसके आगे दिया क्या दिया देखो, बच्चे 10-10 की ढेरी को दहाई के रूप में लिखेंगे कि कितनी दहाइयाँ हैं। जो 10-10 की ढेरी बनेगी उन्हें आपको, या जो बच्चे हैं उन्हें किस रूप में लिखना है? दहाई के रूप में लिखना है। और कितनी दहाइयाँ हैं ये बताना है। बच्चे उपयुक्त ढेरियाँ एवं शेष बची वस्तुओं को मिलाकर 2 अंकों की संख्या बनाएँगे एवं संख्या की इकाई दहाई लिखेंगे। शिक्षक, पालक, मेंटर बच्चों को ऊपर दी गई गतिविधि जैसी अन्य गतिविधि व अभ्यास स्वयं भी बनाकर करवाएँगे। तो इस प्रकार से ये निर्देश दिए हुए थे। चलिए हम देखते हैं अब दी गई संख्या के, ये जो संख्या दी है इसमें आपको दहाई और इकाई लिखिए। आपको जैसे ये 18 दिया है, इस 18 में उदाहरण के रूप में दिया है, तो ये क्या 8 क्या हो गया इकाई और 1 क्या हो गया दहाई। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इकाई में इकाई क्या है ये पहचान के लिखना है। तो इकाई क्या हो गई 8 और दहाई क्या हो गई 1। उसी प्रकार 39 में इकाई क्या होगी 9, 39 में इकाई क्या होगी यहाँ पे 9 आ जाएगी। यहाँ पे मिसिंग है तो आप इसे यहाँ लिख देंगे, क्या आ जाएगा ये। चलिए अब हम इसको लिख दे रहे हैं यहाँ पे आप देखेंगे ये उनचालीस में इकाई क्या हो जाएगी? नौ। तो यहाँ पे नौ लिख दिए ये। और ये दहाई क्या होगी? तीन। दहाई क्या हो गई? तीन। तो यहाँ पे आपको संख्या की पहचान भी हो गई। ये क्या हो गई आपकी? उनचालीस। ये क्या है आपका? उनचालीस। उनचालीस में इकाई का मान नौ, दहाई का मान तीन। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। ये क्या है आपका? पैंतालीस। पैंतालीस में इकाई का मान क्या हो गया? पाँच। और दहाई का मान क्या हो गया? चार। तिरपन में इकाई का मान ये क्या हो गया आपका? तीन। तिरपन में इकाई का मान क्या हो गया ये? तीन। इसको तीन लिख लेंगे यहाँ पे आप, चाहे तो हम इसे मिटा दे रहे हैं। अब इसे हम नोट भी करके आपको बता देंगे। अब देखिए यहाँ पे इकाई का मान क्या हो गया? तीन। और दहाई का मान क्या हो गया? पाँच। फिर इसके बाद उनहत्तर में, उनहत्तर में इकाई का मान क्या हो गया? नौ। तो यहाँ नौ लिख दिए। और दहाई का मान क्या हो गया? छः। यहाँ क्या लिख देंगे? छः। इसके बाद ये कौन सी संख्या है? आप संख्या पहचान दोनों संख्या पढ़ते बनना चाहिए। ये कितना है? छिहत्तर। छिहत्तर में इकाई का मान क्या हो गया? छः। इकाई का मान क्या हो गया? छः। और दहाई का मान क्या हो गया? सात। तो इस प्रकार से ये आपको इस गतिविधि में या इस आओ करें सीखे एक में संख्या दी हुई है, इस संख्या में इकाई का मान और दहाई का मान पहचान के लिखना है। नोट, शिक्षक अवधारणा विकास हेतु की जाने वाली गतिविधियों में बच्चों को अनुभव, उनकी भाषा, उनके परिवेश व आसपास की ठोस वस्तुएं, चित्रों का उपयोग कर अनिवार्य रूप से करें। बच्चों के प्रोत्साहन हेतु शिक्षक की टीप, यदि बच्चे ने कार्य अच्छा किया है तो यहाँ पे उसके बारे में टीप लिख देगा वो, उत्कृष्ट है, बहुत अच्छा है, वेरी गुड, गुड। और यहाँ पे बच्चा पालक के हस्ताक्षर और यहाँ शिक्षक के हस्ताक्षर हो जाएंगे। इसी प्रकार आपको कोई संख्या दे दिया, जैसे मान के चलो मैंने आपको यहाँ लिख दिया पच्चीस लिख दिया। पच्चीस में आपको इकाई का अंक और दहाई का अंक बताना है। तो इकाई का अंक क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे? पाँच हो जाएगा। यहाँ पे इकाई का अंक क्या हो गया? पाँच और दहाई का अंक दो। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया है। आगे है आओ कार्य सीखे दो, गतिविधि का नाम दस दस की ढेरी बनाओ, संख्या बताओ। उप अवधारणा संख्याओं की समझ, स्थानीय मान। यहाँ पे स्थानीय मान लिखिए कह रहा है। क्या करना है? स्थानीय मान, जैसे यहाँ एक उदाहरण दिया है पच्चीस का स्थानीय मान। अब पच्चीस का स्थानीय मान तो ये आपको क्या दिया है? दो और पाँच है तो कितना हो गया? पच्चीस। अब पच्चीस में इकाई का अंक क्या है? पाँच और दहाई का अंक क्या है? दो। इकाई का मान क्या होता है? एक। तो यहाँ पे कितनी इकाई है? पाँच। तो ये इकाई क्या हो गया? पाँच। तो पाँच का स्थानीय मान क्या हो जाएगा? पाँच। और ये दहाई के स्थान पर क्या है? दो। दो दहाई है, दो दहाई यानी कितना हो जाएगा यहाँ पे? बीस। एक दहाई में दस होते हैं तो दो दहाई में कितना हो जाएगा? बीस। तो दो का स्थानीय मान क्या हो गया? बीस। तो इस प्रकार से स्थानीय मान लिखना था। अब यहाँ देखिए इसी के जैसे आपको यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में दिया हुआ है, इन्हें आपको हल करके बताना है। जैसे हम इनको हल करके बता दे रहे हैं। चलिए इनको हल करके देखते हैं हम।
अब अब इस संख्या को पहचानिए, संख्या कौन सी है? तीन और आठ, तो ये कितना हो जाएगा? अड़तीस। ये कितना है आपका? अड़तीस। अड़तीस में आपको जैसे यहाँ पे उदाहरण दिया है, इसी प्रकार आपको इनके स्थानीय मान बताना है। जैसे आठ का स्थानीय मान क्या होगा और तीन का स्थानीय मान। आठ किसके स्थान पे? इकाई के स्थान पे। कितनी इकाई है? आठ इकाई। एक इकाई में एक होता है तो आठ इकाई, तो आठ का स्थानीय मान आठ। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका? आठ। उसके बाद तीन किसके स्थान पे है? दहाई के स्थान पर। कितनी दहाई है? तीन दहाई। एक दहाई में दस होता है, तीन दहाई में कितना हो जाएगा? तीस। एंड मीन्स तीन का स्थानीय मान क्या हो जाएगा? तीस। यहाँ तीन का स्थानीय मान तीस। उसी प्रकार यहाँ पे सत्तावन में सात का स्थानीय मान सात और पाँच का स्थानीय मान पचास। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम? सात और यहाँ पे क्या लिखेंगे? पचास। नेक्स्ट है आपका ये चौंसठ में, चौंसठ में चार का स्थानीय मान चार और छः का स्थानीय मान साठ। तो यहाँ पे आप चार लिख दीजिए और छः का स्थानीय मान साठ। फिर छिहत्तर में छः का स्थानीय मान छः और सात का स्थानीय मान सत्तर। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका छः और यहाँ कितना आ जाएगा? सत्तर। नेक्स्ट आगे चलते हैं। फिर इसमें भी बयासी में दो का स्थानीय मान दो और आठ का स्थानीय मान अस्सी। नब्बे में, नब्बे में इकाई का अंक शून्य है तो शून्य का स्थानीय मान शून्य और दहाई का अंक नौ है, नौ दहाई मीन्स नब्बे, तो नौ का स्थानीय मान नब्बे। इस प्रकार यहाँ नोट भी दिया हुआ है और बच्चों के प्रोत्साहन के हेतु शिक्षक की टिप, शिक्षक यहाँ पे टिप लिखेगा, यदि बच्चे ने कार्य अच्छा किया है तो उत्कृष्ट लिख देगा, बहुत अच्छा, अच्छा या गुड, वेरी गुड लिख सकता है। और यहाँ पे क्या आ जाएंगे? पालक के हस्ताक्षर और यहाँ शिक्षक के हस्ताक्षर। नेक्स्ट आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको हमने इस वीडियो के माध्यम से आओ करें सीखे एक और दो बताए हैं, जिसमें आपको दस दस की ढेरी बनाओ, संख्या बताओ और उप अवधारणा संख्याओं की समझ और स्थानीय मान। इसके माध्यम से हमने यहाँ पे आपको संख्या की पहचान करना, इसमें इकाई, दहाई और जो स्थानीय मान है दो अंकों की संख्या के वो बताए। यदि आपको हमारे द्वारा ये जो आओ करें सीखे वर्कशीट एक दो बताए अच्छा लगा हो तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।